नोबेल कोरोना वायरस विश्ववापी महामारी के रूप इत्यार कर लिया है। ऐसे में जरुवात है हम सब को इदूसरे का साथ देने का। क्योंकि यह खतानाग बीमारी ना बंदूख से डरता है ना तलवार से, ना तोप से डरता है ना ही बंग से। यह डरता है तो नोबेल कोरोना वायरस महामारी से बचाओ के लिए जहां लॉकडाउन के स्थिती में बाहर नहीं निकलना है। ऐसे स्थिती में बहुत सारे लोग हैं जिन्हें राशन एवं जरुरी चीजों के लिए तरसना पड़ रहा है। देखिए अरिपोट। पत्रकार साथी एवं यूनियन द्वारा राशन एवं भोजन व्यवस्था कई आवसरों पर की गई है। यही नहीं जिला पत्रकार एस्सोशेशन के पत्रकार साथी वालेंटियर की भूमिका में सुबह दिंचरिया की वस्तुएं लेने आने वालों को सोशल डिस्टेंशि की समझाइस दी जा रही है। इसके लावा कुछ स्वैम सेवी संस्थाओं के द्वारा भी समझाइस मास्क बाटने और जागरुक करने का काम जारी है। इसके लावा बैंकों में भी कई तरह की सावधानिया बरती जा रही है। शमझाइस दी जा रही है, साथ ही साथ कुछ पेट्रोल पंपो द्वारा भी इस दिशा में कारगर उपाय किये जा रहे हैं इस तरह से इन सब के प्रयासों से शाषन प्रशाषन को बल मिल रहा है वहीं कुछ ऐसे लोग भी हैं जो अभी भी बहुत ही लापरवाही से नीमों की अंदेखी कर रहे हैं जिसके ताहद वे खुद और समाज के साथ नाइंसाफी कर रहे हैं ऐसे करने वाले 500 से अधिक लोगों के विरुद विभिन धाराओं के ताहद कारवाई की गई है तो कई मुनाफ़ाखोरों का दुकाने भी शिल की गई है इस दिशा में जिला प्रशाशन द्वारा समझाईस के साथ प्रकराण दर्ज करने की करवाई लगातर जारी है वहीं जरुरत मंदों के लिए दान दाताओं को सामने आने की अपील भी की जा रही है जमा करना हो या भुष्तान करना हो अच्छा जो है यह भी कहा गया है कि नोट जो है नोट भी जो है बाइरस के संक्रमन का एक माध्यम हो सकता है अच्छा जो है यह भी आसंका जताई गई है तो उसके लिए यहां पर क्या किया जा रहा है अच्छा जैसे पिछले आपने बता रहे थे कि जो नोट है दो ती दिन पहले की नोट है आप पेमेंट करने के लिए दे रहे हैं आज यह कोई जमा करता है तो उसको आप पेमेंट के लिए नहीं देते हैं उसको दो-तीन दिन रखने के बाद जी अच्छा अच्छा यह भी कहा जा रहा था कि जो हैना बहुत सारे बैंक जिसमें से बैंका बड़दा भी है डिजिटल मैंकिंग के सारे चार्जेस खतम कर द अच्छा मतब डिजिटल मैंकिंग का कोई भी आप सेवा लेते हैं तो उसमें कोई भी सुल्क नहीं लिया जागा अगले तीन मेने ता जनकर्म परिवार ने इस लाब डॉन के दुरान यह तै किया कि हम जर्वत मंदों को दवाई उपलब्द करवाएंगे एवं बहुत सार परिवार रायगड कैसे हैं जो यूपी से आ रखे हैं जागण से आ रखे हैं उनको रासंग रस्ता करवाई जाएगी आज से चार दिन पहले जनकर्म ने यह अभ्याद की सुरुवात की थी मुझे बहुत ही खुशी है कि कई सयोग करताओं का हमारे पास कोन आया जिनों ने कहा कि भईया हमसे भी कुछ मदद लिजिए और बहुत ही जर्वत मंदों को हमने उनके द्वारा मदद करवाई इस क्रम में आज सुबह भी हमने पास से छे जगा रासन समान उपलब्द करवाया मैं उन सभी सयोग करत्याओं का बहुती धन्यवाद ग्यापन करना चाहता हूँ और जब तक यह लॉक्डाउन रहेगा जनकर्म परिवार प्रतिबद है उन जरुवत मन लोगों को रासन समान उपलब्द करवाने का है गायगर से मोहन आया की रिपोर्ट आरजे रमजाजहर और अब एक खास बात आरजे रमजाजहर के दर्शकों से निवेधन है ताबर तोड बेबाक वा बेजीज़क खबर देखने वा जानने के लिए आज ही चैनल को सब्सक्राइब करें लाल कलर का बटन सब्सक्राइब बटन है उसे दबाते ही बैल आइकन आजाएगा उसे क्लिक करके All Options सलेक करते हैं जिससे सबसे पहले हमारे दोरा डाले गए वीडियो आपके पास पहुँचेंगे और आप निर्वार तरीके से चैनल के माद्यम से सारे खबर सबसे पहले देख सकते हैं नमस्कार